वेलो बच्चो कैसे हैं आप लोग तो बच्चों होग को ने जो पिछले लेक्चर में पढ़ा आएँ उसी की हम DPP डिसकेशन करने जा रहा है तो हमने Combination of Resistance पढ़ लिया थो उनी Combination of Resistance का अब हम यहां पर घ्रजिस्टेनस का DPP आपको दिया जाएगा अगर आप हमारे साथ आफ लाइन जुड़ना चाहते तो अनकेडमी आफ लाइन सेंटर उपन हो गये हैं उन और आप जॉइन करिए और वहाँ कर आप हमारे साथ पढ़िए इन कोर्सेस को जॉइन करते टाइम अगर आप आनंद कोड यूज करते हैं तो आपको special discounts मिलेंगे और अगर आपको कोई भी डाउट है courses related कैसे जॉइन करें offline centers कहां पर खुलें क्या नहीं खुलें तो आप इस help line number पे call कर सकते हैं इस help line number पे आप call कर सकते तो आप जिस इस help line number पे call करेंगे तो आपको सारी जानकारी दी जाएगी बिटा ठीक है चल बिटा अपना डिबीबी डिसकेशन की तरफ बढ़ते बिटा तो सबसे पहले डिबीबी डिसकेशन हम बात करते हैं आपका question number one की तो question number one हमारा क्या बेटा दे बोला है in series combination of two और more than two resistance अगर series combination में दो और दो से ज्यादा resistance है तो current सिर्इस कॉंबिनेशन में बेटा क्या होता रिजिस्टेंस इस तरीके से अपलाई होते हैं यह हमारा सिर्इस कॉंबिनेशन है इसको अगर हम बैटरी से कनेक्ट करते हैं तो बैटरी वी बोल्ट की है तो यह करेंट पास करती है तो करेंट सारा जो है हर एक रिजिस्टेंस से जाता है तो सीरीज कॉंबिनेशन में 2 और 2 से ज़ादा अगर सीरीज कॉंबनेशन है तो हर से किरेंट सेहें होगा है इस हमने आपको पेटा लेक्चर में बताया है तो current त्रू इच रिस्ट्ट इस सेम यह हमारा option करेक्ट हो जाएगा इस बैदर कॉंबिनेशन में बेटा नाइदर करेंट नौर वोल्रे स्टू इस रिस रिच रिषु ये तो फिर गला कि ओन्हों सेम बोथ करेंट दोनों सेम नहीं सकता तो यहां पूर्चलों कित्याइब Kiew tirar नोरी सेम होगा हर एक क्रेंशीरी एक फूर्म के बीच में तो देख इसको करेंगे कैसे हमारे पास एक wire है अगर कि कि एक हमारे पास वायर का लेंथ हमो माले लेंद लेंद होगा कि इस वायर का लेंद कि टनों बथा एल लेंथ हो जाएगा एल लेंथ है तो टोजिस्तिंस कितना अब ट goof टोटल रेजिस्टेंस है 12 कितने लेंथ में एलेंथ में तो रेजिस्टेंस पर यूणिट लेंथ कितना हो जाए गे कितना हो जाएगा 12 by L यानि इस इसको अगर हम क्या करें बिटा इसको अगर हमने सर्किल बना दिया इस वायर को मोड के हमने सर्किल बना दिया ठीक है, इस wire को mode के हमने circle बना दिया, और इसके 2 diametrical points ले लिए, A और B, इसके across हमें resistance बताना बेटा, तो क्या हम इस wire को, यह जो circle के form में wire को बनाया है, तो क्या हम इसको ऐसे draw कर सकते हैं, बेटा, क्या हम इसको ऐसे draw कर सकते हैं, कि बेटा, बेटा, आपके पास resistance यह है, दूस वाला पार्ट तो टोटल रेजिस्टेंस इसका कितना था तो इसका रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा और नीचे वाले का भी रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा क्योंकि आपको इसने इन्होंने बेंड किया है इन्हों फॉर्म ऑफ सर्किल पैलर कॉंबनेशन हमको पता है R1 R2 divided by R1 plus R2, तो यहाँ पे 6 into 6 divided by 12 हो जाएगा, तो यह आपका कितना आ जाएगा, 6 by 2 यह आपका net resistance आ जाएगा, तो 6 by 2 net resistance आ जाएगा, कितना आ जाएगा, 3 ohm, यानि अगर हमने इस वायर को circle में convert कर दिया, और 2 diametrical points ले लिए A और B, तो जो 12 ohm का resistance था, वो हमारा कितना हो जाएगा, 3 ohm का resistance हो जाएगा, तो यह हमारा क्या हो जाएगा, net resistance कितना हो जाएगा, 3 ohm net resistance हो गया, clear है, समझ में आए बेटा सभी को, किसी को doubt बेटा, किसी को कोई दिक्कत, चलो, next हम बात करेंगे बेटा, next question की तरफ, inner network shown below, the ring has zero resistance, the equivalent resistance between point A and B is, equivalent point हमें यहाँ पर बताना है, resistance का कितना होगा, तो कैसे बताएगे बेटा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस type के जो questions आएगे, उसमें हम क्या करेंगे, circuit ड्रॉ कर लेंगे, और circuit को दुबारा ड्रॉ करन चलो, यह अगर हमारा A point है, यहां से यहां तक resistance है, clear है, अच्छा, यह B point है, और यहां से यहां तक कोई resistance नहीं है, तो यह भी B point हो जाएगा, similarly, यहां से यहां तक कोई resistance नहीं है, तो यह भी क्या हो जाएगा, बेटा, B point हो जाएगा, और यह A point है, यह कहीं से connected नहीं, तो इसको हम C माल लेते हैं ठीक है जब भी आपको इस टैप के questions करने हैं तो आप इसको points के नाम दे दो और नाम के according आप जब circuit draw करोगे तो आपको answer तुरंद मिल जाएगा तो इसको circuit को अगर हम इधर draw करें बेटा तो देखो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे इधर a point लिखेंगे इधर b point लिखेंगे क्यों लिख रहा है क्योंकि इसके across ही हमें इसके across ही हमें कैच यह बिटा net resistance तो देखो बिटा a से बीच में एक c point भी आ गया ठीक है a से c हमारा एक resistance connected है यह वाला resistance हमने ड्रॉख कर दिया a से c अब c से b यह वाला resistance connected है c से भी एक resistance connected बेटा 3r हमने यह वाला भी ड्रॉख कर लिया फिर c से भी इधर भी resistance एक connected है तो इस तरीके से अगर हम सर्किट को ड्रॉ करेंगे तो अब देखो अब हमको समझ में आ गया कौन सा सीरीज और कौन सा पैल्लर कॉंबिनेशन है तो यह तीनों आपका पैल्लर कॉंबिनेशन होगे और उसके साथ यह सीरीज कॉंबिनेशन आ गया तो इन तीनों का जो पैल्ल 3R 3R तो 3R by 3 हो जाएगा तो यह आपका R बचेगा है A और B ठीक है क्योंकि इसका जो पैल्डर कॉंबिनेशन है बेटा आपका इसका जो पैल्डर कॉंबिनेशन है इसका जो पैल्डर कॉंबिनेशन कहा लिखेंगे 1 by R is equal to 1 by 3R 1 by R 1 1 by 3R plus 1 by 3R plus 1 by 3R to 1 by 3R करेंगे तो R कितना आजाएगा वो R के बराबर आजाएगा to net resistance आप series combination में add हो जाता है तो R plus R हो जाएगा कितना बेटाप का 2R हो जाएगा तो यहाँ पर net resistance कितना आजाएगा यह तो इसमें हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा clear है सभी को भी है नेक्स कोशेंट की तरफ बढ़ते बीटा नेक्स कोश्चन भी आपका क्या है current हमें निकालना current इन रचिस्टेंस है इसमें हमें current निकालना तो कैसे निकालेंगे फिर हम क्या करेंगे वही हम दुभारा ढरौ करेंगे जहां पर भी आपको सर्कीट समझ में नहाए कैसे करना है तो आप क्या करो बेटा सब्सक्राइब को दुभारा ड्रल करो पॉइंट को लेकिए तो इधर मां लेते तो हमारा बैटरी यह a point से connected है और इधर यह हमारा एक resistance 1 ohm से connected है यह हमारा क्या हो गया बैटरी वह पोश्चन हमने द्रॉक कर लिया बैटरी कितना और कॉंबशन है और फार। पार क हेंग इनका हो जाएगा संस्थ य Pan जा बेटा गर एक इस तो स Trinity को दुबारा अगर हम ढुटा यहां पर कब ध्यूट कोई और धुबारा यहां पर यहांपे और इस सर्केट हमारा कैसे बन जाएगे फेड़ा पका टू हो गया है यह हमारा बैटरी के साथ वन है ही और यह हमारा 6 ४ हो गया को इस लिए तो अब नेट रेजस्तर आब क्या हो गया बैटरी से करेंट आई निकलेरगा वही करेंट जो बैटरी से निकल लाई वही हमको बताना है कि वन ओम से कितना जा रहा है तो यहां से अगर हम करेंगे करेंट निकालेंगे तो i is equal to क्या होगा वी बाई आर equivalent और यह दुनों क्या होगा बिटा series combination तो वी कितना बिटा 6 series combination में 3 तो कितना आगे बिटा 2 ampere हमारा answer आगया तो वन ओम से कितना करेंट जाएगा बिटा 2 ampere करेंट जाएगा तो option डी हमारा यहां पर क्या होगा बिटा करने आंसर आ गया क्लियर बिटा next question तो next question की तरफ बढ़ेंगे बिटा अब आयर ओफ रिजिस्टेंस 12 वों पर मीटर इस बेंट फॉर्म कम्प्लीट सर्किल ऑफ रेडियस 10 सेंटिमेटर रिस्टेंस बिट्वीन इट्स टू डियमेट्रिकल अपोजिट पॉइंट पॉइंट बी आर सुन जो कोश्टन सॉल्व किया था उसी को दुबारा घुमा के पूच लिया है दुबारा आपने उन्होंने क्या किया है आघिटरिकल पॉल्ब नेटा अव यहां पर यहां पर यहँगी यह यह बन जाएगा व्युआ रजीटर्च का इसका बिपूल जाएगा है पर वोइने एंन्प लेंथ में कि युडा और लेंफ कितना यूरार च्बिद देर है यूरा उर इसका शुmb रहे सबस्क्राइब सहरे और डिछ सांटीमित्र संटीम लेंट है यूरा यूरा कितना मैंइस टू तो आर people जो उपर वाले का resistance होगा, कितना हो गया, 10 की पावर minus 2 है यह, तो minus 1 बचेगा, तो 1.2 pi, clear, और similarly नीचे वाले का जो resistance है, R2, वो कितना हो जाएगा, सेम वही हो जाएगा, 12 pi into 10 into 10 की पावर minus 2, तो यह कितना आ जाएगा, 1.2 pi हमारा नीचे वाले का resistance हो जाएगा, clear है, उसको हम length से divide कर देंगा, तो उपर वाले wire की length कितना है, pi r, नीचे वाले wire की length कितना है, pi r, तो कितना length हो गया, resistance हो गया, 1.1, तो यह parallel combination है, तो R equivalent, net दोनों equal है, तो half हो जाएगा, तो 1.2 pi divided by 2 हो जाएगा, 0.6 pi हमारा यह answer आ जाएगा, तो यहाँ पर answer कितना आ जाएगा, pi r, d option हमारा correct हो जाएगा, clear है, किसी को doubt बेटा इसमें, चल बेटा, next question की तरफ बढ़ेंगे, तो next question हमारा क्या बोला है, two wires of the same metal have same length, but their cross section area are, cross sections are in ratio 3 to 1, they are joined in series, the resistance of tricker wire is 10 ohm, the total resistance of the combination will be, हमाँ पास बेटा, दो wire है, एक यह wire है, हमारे पास, ठीक है, दूसरा wire हमारा यह है, दूनों का length same है, इसका भी length L है, इसका भी length L है, अगर हमारा इसका area A है, इसका area 3A हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, क्योंकि area किसमें दिया, 3 to 1 ratio में दिया, 3 to 1 ratio में तो एक का area A है, तो दूसरे का area कितना हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, और जो जिसका area ज्यादा है, उसका resistance कितना दिया है, 10 ohm दिया है, यानि इसका resistance कितना दिया है, 10 ohm र्जिस्टेंस दिया है, इसको R1 माल लेते हैं, इसका resistance R2 माल लेते हैं, ठीक है, तो 10 ohm दिया है, और 10 ohm किसके बराबर होगा ? रो L by A के बराबर होगा यानि 10 is equal to रो L by area कितना आपका 3 A हो जाएगा area कितना आपका 3 A हो जाएगा तो यहाँ से अगर हम निकालें रो L by A किसके बराबर हो जाएगा आपका 30 के बराबर हो जाएगा clear? यानि जो R1 resistance है वो हमारा 10 ohm है तो जो R2 resistance है वो हमारा 30 ohm हो जाएगा 3 times हो जाएगा ना बिटा है वो resistance R2 कितना हो जाएगा 30 ohm हो जाएगा अब इन दोनों का combination क्या किया पैलर सीरीज कॉमिनेशन किया है तो सीरीज कॉमिनेशन में तो सीरीज कॉमिनेशन में नेट रिजिस्टेंस जो होगा वो बेटा R1 प्लस R2 हो जाता है तो R1 कितना बेटा 10 R2 कितना 30 तो यह कितना हो जाएगा 40 ohm यह हमारा answer हो जाएगा तो सीरीज कॉमिनेशन में नेट रिजिस्टेंस एड़ हो जाएगा तो कितना answer आजाएगा 40 ohm answer आजाएगा समझ में आए बेटा सभी को इसी तरीके से length में भी question पूछ सकते हैं तो बेटा अब length का भी आप भी question करना खुद बनाना और solve करना चीक है नेक्स question की तरफ बढ़ते बेटा यह हमारे पास एक circuit दिया है इस circuit में सबका resistance आ रहा है हमें net resistance बताना है बेटा तो हम कैसे बताएंगे तो करते हैं इसको बेटा तो ए और डी जो हमारा है ए और डी के क्रॉस हमें चाहिए तो हम क्या होगा क्योंकि यहां पर symmetry है left में जितना है वही portion क्या बेटा आपका right side में है लेफ मेर के एक side जो portion बेटा राइट साइड में तो आपके एक तो यह दुनों current आपस में exchange ही नहीं होगे यानि ओ point आपस में touch ही नहीं कर रहें तो इसको mirror image लगाने के बाद हम इसका जो डाइग्राम है वह फिर से बनाएंगे बिटा कि जो हमारा a और d point है यह हमारा a हो गया यह हमारा d point हो गया और इस से यह जो हमारा o point है o point से यह जो resistance से यह हमाँ पोईंट से आपका touch नहीं है थाके मारा हो जाएगा यह और इह जाए यह भी से यहां आपस देखो बिटा इन दोनों के इसका तूसकर पिर सकारेंगे इसका सरकेट इधर डॉकर लेते हैं फिर से। अब इसका बनाइब उएप इसको फिर से डॉकर लेते हैं फिर से एक सेकड़् से ले लिए इसमें तो इप कॉंबिनेशन है यह और प्लस आर यह 2R हो जाएगा तो यह और प्लस आर टू आर एक रेजिस्टेंशों रोगर देते हैं तो 2R हो गया ठीके और यहां पर देखो बैटा यह वाला resistance है यह तो र ही रहेगा इसको haven कर लेते हैं तो यह वाला जो resistance है और यह कौंबिनेशन कितना आ गब टू आर ब ik 30 आ गया और यह resistance मि रहेगा तो इनको लेते हैं तो यहां पे रísटेंस कड़ लेते सीरीज कम्बिनेशन है किसी तो सीरीज में क्या हो गाह नेंटो हो जाएगा तो कितना धोगा अर प्लश ओर थी तो टूरी अर्ट यो जाएगा टूर प्लस अर्ट्री हो जाएगा टूर नहीं अच्छे से question करना भी सीख जाओगे तो यह हमारा डी पॉइंट था बिटा तो ए और डी के साथ बिटा आपका resistance आर फिर लग गया और इधर यह resistance लग गया इधर एक resistance क्या लग गया आपका 8r by 3 लग अब क्या अब तीनों पैल्लर दिख रहा है तो अब इन तीनों का पैल्लर कॉम्बिनेशन आ जाएगा बैटा पैल्लर कॉम्बिनेशन आ जाएगा तो 1 by R is equal to 1 by 2 R प्लस 1 by R प्लस 3 by 8 R उल्टा हो जाएगा तो 3 by 8 R अब यहाँ पे क्या करेंग बिटा 8 LCM ले ले लेते हैं बिटा तो 1 by R 8 LCM आ जाएगा यानि 8 R LCM आ जाएगा तो इधर आपका कितना आएगा 4 प्लस इधर कितना आजाएगा 8 अब इधर कितना आजाएगा प्लस आपका 3 तो यह आपका आजाएगा 15 by 8 R तो रिखीस्ट हमें निकालना है तो R एक जाएगा हमारा यह कितना आजाएगा टॉट मेरे are equivalent आजाएगा 8 R by 15 डिकिये तो option देखते हैं आपए कौन सा heut और फिफ्टीइं डी ऑप्षन हमरा करेक्ट हो जाएगा ठीक है चलो नेक्स कोशिण की तरफ बढ़ते हैं नेक्स कोश्टन हमारा क्या है थे इक्विलेंट रिजिस्टेंस बेटूइन पॉइंट ए-टीज़ ए-टीजिस्टेंस ए-टीजिस्टेंस हमें फिर बताना तो अग क्यायों क्ये प games गए तो इसको सिमाल लेतें तो देखो सी फेस का एक Dynamic हमने बना लिया इया हमारा सी गया ठीक है अर्सी से एक रेजिस्टेंस कनेक्टड है पिटा से एक और रिजिस्टेंस हमारा connected वह है इसर कि क comenz में इक फिल हो जाएगा सिर्केट फिल्ट ड्रों कि यह हमारा पोइंत हो गया इदर हमने यह ब्वी पॉइंट ले लिया और यह हमारा बीच सी पॉइं तो इसे इस्न है है और सी से भी दो रेजिस्टेंस का कॉंबिनेशन आर बाई टू हो गया और एसे भी कॉंबिनेशन आपका फिर आपका यह आर हो गया अब आपको फिर दिख गया क्या दिख गया यह दोनों सीरीज हो गया यह दुनों series हो जाएगा और series का combination कितना हो जाएगा आर प्लस आर बाइटू 3 आर बाइटू तो इसका circuit फिर बना लेंगे तो अब आपका a से b a से b हमारा यह resistance हो गया बैटा कितना 3 आर बाइटू और एक उपर आला resistance कितना पैल्डर में आर ठीक है अब ही हमारा क्या हो गया पैल्डर combination हो गया पैल्डर combination हो गया तो आर equivalent हमारा किसके बराबर हो जाएगा multiply कर लो add कर लो तो यह आपका 3 r into r divided by 2 divided by नीचे add करेंगे तो कितना आजाएगा नीचे add करेंगे 3 r by 2 प्लस r तो कितना आजाएगा बैटा 5 r by 2 दो यहां से 2 cancel out हो जाएगा एक r cancel hot हो जाएगा तो क्या आजाएगा बैटा 3 by 5 खराग़ सिर्किट को दुबारा ड्रॉ करें तो आपको एजिली समझ में आजाएगा आपको पूश्जिं चलो बटन, next question की तरफ बढ़ते हैं, next question हमें यहाँ पे दिर रखा, six equal resistance are connected between points P, Q and R, then net resistance will be maximum between, net resistance हमारा maximum किसके बीच में होगा, वो हमको find out करना है, तो हमें क्या करना है, पहले P और Q के cross देखेंगे, फिर Q और R के cross देखेंगे, फिर R और Q के cross देखेंगे, तो सबसे पहले P और Q क्रोस सबसे पहले option देख लिते हैं, तो सबसे पहले option देख लिलेते विटा आपका P और Q क्रोस, P के cross, बेटा यह series combination, यह पैलडर combination बन गया, तो P और R, तो यह P हो गया, यह हमारा R हो गया, इन तीनों का इन तीनों का बेटा क्या बन रहाया है, पैलर कॉमनेशन, तो एक्वल है तो दिवाइड हो जाएगा इसका भी site रवस्ट सिरी तो यहां प्रीमा करोस देखेंगे तो फ्यवाइड को रहे और वो series इसके साथ पैलर बनेगा तो पहले series वाला निकाल लेते हैं तो series वाला कितना बिटा आ यह स्मॉल आर रहे हैं अमने capital लिख दी है तो आर प्लस आर्पाइटू ट्री आर्पाइटू और थ्री आर्पाइटू के साथ क्या है पैलर में है तो इसका और एक्विलेंट कि किसके साथ parallel बेटा, r by 3 के parallel में है, तो 3 r by 2 plus r by 3, multiply कर लो और divide कर दो, ठीक है, तो multiply कर लो, divide कर लो, तो अब हम यहाँ पे next page ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको दिखेगा नहीं, तो next page ले लेते हैं, तो r equivalent हमारा pq के across कितना आ जाएगा, add कर लिया और subtract कर लिया, तो इसका तो यहीं लिख लेते हैं, ठीक है, तो इसका तो यहीं लिख लेते हैं, तो यह आपका 3 r by 2, 3 r by 2 add हो जाएगा, तो 3 3 cancel out हो जाएगा, तो r into r by 2 हो जाएगा, divided by 3 add कर लेंगे, तो यहाँ पे 9 plus, 9 plus 2, तो 11, 11 by 6 r, 11 r by 6 हो जाएगा, तो r एक cancel out हो जाएगा, यह 3 बचेगा, तो 3 r by 11, किसके cross आगया बटा, p और r के cross आगया, 3 r by 11, clear, अब हम किसके cross निकाल लेते हैं, p और q के cross निकालते हैं, अब किसके cross निकालेंगे बटा, p और q के cross, p and q, तो p और q का यही डाइग्राम बना लेते हैं, तो यह आपका, p, q, r, p और q के cross कितना है, r है, और q r के cross कितना है, r by 2 है, और p और r के जगा, r by 3 है, तो अब हमें p और q के cross निकालना है, तो अब यह दोनों series बनेगा, यह दोनों क्या बनेगा, series बनेगा, यह दोनों हमारा series बनेगा, ठीक है, और series बनेगा तो कितना आ जाएगा, r by 2, r by 2, r by 3, तो add होगा तो, r by 2 plus r by 3, add हो जाएगा, तो यहां से कितना आ जाएगा, 3 plus 2, 5, 5 r by 6, 5 r by 6 आ जाएगा, अब r equivalent कितना आ जाएगा, r equivalent इसके साथ parallel हो जाएगा, तो 5 r by 6 into r parallel जिसके साथ है, और multiply करो, फिर नीचे divide कर दो, sorry add कर दो, divide में add कर दो, तो 5 r into r by 6, divided by 11 r by 6, तो 6 6 cancel out हो जाएगा, तो 5 r by 11, तो p और r के cross कितना आ जाएगा, था था 3 r by 11, और p और q के cross कितना है, 5 r by 11, तो यानि p q के बढ़ा है, किसे q r से, अब q r का देख लेते हैं, q r का देख लेते हैं, तो q r का देख लेते हैं, q and r, फिर वही diagram बना लेते हैं, तो p q r, p और r के cross कितना है, r by 3 है, यह r by 2 है, और यह हमारा बेटा, r है, clear, तो q और r के cross देखेंगे, तो q और r के cross देखेंगे, तो अब यह series बनेगा, बेटा, अब यह हमारा series बनेगा, कितना हो जाएगा, r plus r by 2, 3 r by 2, तो r equivalent, इसके साथ parallel बन जाएगा, तो 3 r by 2, into r by 2, divided by add कर देते, तो यह आपका, 3 r into r by 4, नीचे आपका कितना, 4 r by 2 हो जाएगा, तो आपका यह 4, cancel out होके, यह 2 हो जाएगा, 2 हो जाएगा, एक r cancel out हो जाएगा, तो 3 r by 8 आजाएगा, तो r equivalent कितना आगया, तो 3 r by 8, तो 3 r by 8 आगया, तो decimals में कर लेते हैं, तो सबसे ज़्याद है किस के आख्रोस आगया, बैटा, q और r के आख्रोस आएगा, सबसे ज़्याद है, क्योंकि 3 r by 8, आपका 3 r by 11 से तो बढ़ा ही है, और इधर भी 5 by 11 है, तो उससे ज़्याद ही डिवाइड हो रहा है, तो आपका 3 r by 8, तो answer आपका कितना आजाएगा, 5, decimal में लिकले थे, फिर भी आपको clear हो जाएगा, तो 3 r by 11 तो होगा ही नहीं, 5 r by 11 तो आपका ये कितना होगा, decimal लेंगे 50, तो 0.4 क्या क्रॉस आएगा, तो 0.44 क्या क्रॉस आएगा, 0.4, जिसे क्याएगा, चीक है, तो हमारा ये कितना आएगा बिटा, 44, 4, 6, 5, 0.45, r क्रॉस आएगा, और इधर देखेंगे तो कितना आएगा, 36, 6 में जाएगा, तो 4, 3, तो ये आपका, 4, नहीं जाएगा, 3 से जाएगा, 24 जाएगा ना बिटा, तो 0.3, 6, 6 से आपके इसका जाएगा, 8 से, तो ये आपका 0.3, approximately 8 आएगा, r, तो हमारा सबसे बड़ा कौन सा होगा बिटा, आपका p and q हो गया, p और q हो गया, तो p और q के अक्रॉस सबसे ज़्यादा resistance होगा, p और q के अक्रॉस सबसे ज़्यादा resistance होगा, समझ में आए बेटा सभी को, ठीक है, next question बेटा, next question हमारा, emf of a cell, cell का emf आपका बेटा, emf of a cell जो होता है बेटा, वो आपका होता है, force required to push the electron in the circuit, आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें, चैनल को जरूर सब्स्क्राइब कर लिजेगा, thank you.